Hello friends, welcome to exam help. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur से जुड़ी हुई एक बड़ी खबर की। तो देखिए ये खबर क्या है। टीजीटी भर्ती पर रोक के बाद अब शास्त्री सहित 20 अन्य श्रेणी की आठ सौ तिरानवे पदों को भरने पर रोक लग गई है। हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने 18 जून को जारी नोटिफिकेशन पर स्थगन आदेश जारी करते हुए सरकार से 21 अगस्त तक जवाब मांगा है। बीपीएल श्रेणी को आर्थिक तौर पर कमजोर वर्ग में समायोजित करने के चलते भर्ती पर रोक लगी है। तो देखिए जब से हिमाचल प्रदेश में ईडब्ल्यूएस लागू हुआ है तब से बीपीएल के तहत जितने भी कैंडिडेट आते हैं उन सभी को ईडब्ल्यूएस के तहत ही आरक्षण दिया जा रहा है। और देखिए अब सरकार के इस फैसले को हाईकोर्ट में चैलेंज किया गया है और प्रार्थी अनिल कुमार ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की है। और देखिए जितने भी कैंडिडेट बीपीएल श्रेणी के तहत आते हैं उनके लिए वार्षिक आय पैंतीस हजार रखी गई है, जबकि आर्थिक तौर पर कमजोर वर्ग के उम्मीदवारों की वार्षिक आय चार लाख रखी गई है। तो देखिए प्रार्थी के अनुसार राज्य सरकार का बीपीएल श्रेणी के उम्मीदवारों को आर्थिक तौर पर कमजोर वर्ग में समायोजित करने का फैसला गलत है और इसी के तहत उन्होंने हाईकोर्ट में याचिका दायर की है। और अब हाईकोर्ट ने इसी के तहत सरकार से 21 अगस्त 2020 तक जवाब मांगा है। और देखिए इसी कारण Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur के द्वारा अगस्त मंथ 2020 में जो एग्जाम कंडक्ट करवाए जाने थे उन सभी एग्जाम को रद्द कर दिया गया है। और देखिए ये है फुल नोटिफिकेशन जो कि 18 जून 2020 को Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur के द्वारा जारी की गई थी और इसके तहत 21 विभिन्न पोस्ट कोड के लिए कुछ वैकेंसियां निकाली गई थी। और देखिए जान लेते हैं कि ये कौन-कौन सी पोस्ट हैं जिन पर स्थगन आदेश जारी किया गया है हाई कोर्ट के द्वारा। तो देखिए सबसे पहले है Himachal Pradesh state forest department में जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल की, इंफॉर्मेशन एंड पब्लिक रिलेशन में वीडियो फिल्म एडिटर, एग्रीकल्चर में सर्वेयर, आयुर्वेदा में आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट, एग्रीकल्चर में junior draftsman, Himachal road transport corporation में लॉ ऑफिसर, HPSIDC में जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल, हिमाचल प्रदेश तकनीकी शिक्षा बोर्ड धर्मशाला में clerk, health and family welfare में allopathy officer, labour and employment में labour inspector, Himachal Pradesh state cooperative milk producer federation limited में जूनियर लेबोरेटरी, लेबोरेटरी टेक्नीशियन, इसी डिपार्टमेंट में जूनियर क्वालिटी कंट्रोल ऑफिसर, इसी डिपार्टमेंट में मार्केटिंग असिस्टेंट, इसी डिपार्टमेंट में टेक्निकल सुपरिटेंडेंट, इसी डिपार्टमेंट में मिल्क प्रोक्योरमेंट असिस्टेंट और इसी डिपार्टमेंट में प्लांट ऑपरेटर, जल शक्ति में कंप्यूटर ऑपरेटर, एलिमेंट्री एजुकेशन में शास्त्री और एलिमेंट्री एजुकेशन में लैंग्वेज टीचर।
इसके अलावा HPSCBL में जूनियर ऑफिस असिस्टेंट, HPSCBL में जूनियर ड्राफ्टमैन। तो देखिए इस notification के तहत इन 21 डिपार्टमेंट में कुछ विभिन्न वैकेंसियां निकाली गई थी और अब हाईकोर्ट के द्वारा इन सभी पर आगामी आदेश तक स्थगन जारी किया गया है। और देखिए इसी के तहत छह पोस्ट कोड के लिए होने वाला रिटन एग्जाम जो कि अगस्त मंथ में कंडक्ट करवाया जाना था, ऑलरेडी रद्द कर दिया गया है आयोग हमीरपुर के द्वारा। तो देखिए यदि ये पूरा मामला सॉर्ट आउट हो जाता है तो तब सितंबर मंथ 2020 में जितने भी एग्जाम आयोग हमीरपुर के द्वारा कंडक्ट करवाए जाने थे उन पर कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। यदि ये मामला जल्द ही सॉर्ट आउट नहीं होता है तो देखिए तब इस notification के तहत जो वैकेंसियां निकाली गई थी और इनके लिए जो सितंबर मंथ में एग्जाम होने वाला था उस पर भी इंपैक्ट पड़ सकता है और उनको भी रद्द किया जा सकता है। और हाईकोर्ट के द्वारा इस notification के तहत जितनी भी वैकेंसियां निकाली गई है उन सभी को आगामी आदेशों तक स्थगित कर दिया गया है। और देखिए आज के इस video में हमने बात की है Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur से जुड़ी हुई एक बड़ी खबर की। मुझे पूरी पूरी उम्मीद है ये video आप लोगों के लिए काफी helpful और इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो देखिए इस video को अधिक से अधिक Like और शेयर करें, इस channel को subscribe कर लें। आज की इस video में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट video में। Thanks for watching.